Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं conservation laws, यानी कि किसी भी चीज़ को बचाने के, कंजर्व करने के जो लॉज हैं वो क्या होते हैं और कितने टाइप के होते हैं, वो हम आज देखने वाले हैं। ओके स्टूडेंट्स, सो बेसिकली क्या होता है स्टूडेंट्स, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी होती है, जब उस फिजिकल क्वांटिटी पे कुछ फिजिकल प्रोसेस की जाती है, बट उस फिजिकल प्रोसेस के बाद भी अगर वो फिजिकल क्वांटिटी अनचेंज रहती है, यानी कि उसमें कोई भी चेंजेस देखने को हमको नहीं मिलते हैं, तो इसका मतलब हम ये बोल सकते हैं कि ये जो क्वांटिटीज़ है वो कंजर्व्ड है। It means उन फिजिकल क्वांटिटीज़ में किसी भी प्रकार का चेंजेस इफेक्ट हमको देखने नहीं मिला, तो यानी कि वो बची हुई है, यानी कि वो सेफ है, वो कंजर्व्ड है इस टाइप की quantities. Okay students, so basically in physical quantities का जो कंजर्वेशन है उसके ऊपर जो लॉ यूज हुए हैं उन लॉज को बोला गया है कंजर्वेशन लॉ। यानी कि जिन फिजिकल क्वांटिटीज पे किसी भी फिजिकल प्रोसेस का कोई इंपैक्ट नहीं हुआ, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि वहां पे कंजर्वेशन के लॉज लगे हुए थे एंड अप्लाई हो रहे थे, गवर्न हो रहे थे, यानी कि उस फिजिकल क्वांटिटीज पे लग रहे थे। इसी को बोला गया है कंजर्वेशन लॉ। यानी कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के ऊपर अगर कोई भी चेंजेस नहीं हो रहे हैं तो उसके ऊपर जो लॉज काम करते हैं उसको बोला गया है कंजर्वेशन लॉ। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। इनफैक्ट अगर हम बात करें कि ये जो conservation laws हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूल्स हैं जिसके थ्रू जो फिजिसिस्ट होते हैं, it mean जो साइंटिस्ट होते हैं, वो किसी भी अदर लॉज को या फिर बहुत सारे जो और दूसरे लॉज हैं उनको एक्सप्लेन कर सकते हैं with the help of these conservation laws. Okay students, तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि कंजर्वेशन लॉ क्या होता है। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे हम कितने टाइप के आगे आने वाली वीडियोस में कंजर्वेशन लॉ देखने वाले हैं। तो टोटल यहाँ पे हम 5 कंजर्वेशन लॉ देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं वो कौन कौन से लॉ हैं। The very first law देखेंगे हम, law of conservation of mass. Okay students, second है law of conservation of energy. Okay, third देखने वाले हैं law of conservation of linear momentum. Fourth देखने वाले हैं law of conservation of angular momentum and last है law of conservation of electric charge. तो इस तरीके से हम ये 5 कंजर्वेशन के लॉ पढ़ने वाले हैं आगे आने वाली वीडियोस में। ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, thank you.